फाइनली digvijay rathee का बिग बॉस सीजन 18 को लेकर पूरा का पूरा इंटरव्यू सामने आ चुका है और उन्होंने यहां इस इंटरव्यू में पूरी की पूरी बात क्लियर कर दी है कि वो बिग बॉस के इस नए सीजन में क्यों आना चाहते हैं। जी हां, पूरा का पूरा इंटरव्यू मेरे पास आ चुका है जहां पर digvijay rathee ने कई सारे सवालों के जवाब दिए हैं बिग बॉस सीजन 18 को लेकर। मैंने ही आपको पहले बताया था कि bigg boss 18 में digvijay rathee को लाने की पूरी कोशिश की जा रही है और मेकर्स कहीं ना कहीं उन्हें कंफर्म भी कर चुके हैं। ऐसे में इस वीडियो में बात करेंगे पूरे के पूरे इंटरव्यू की कि क्या-क्या दिग्विजय सिंह ने बिग बॉस को लेकर कहा है और क्यों वो बिग बॉस के घर के अंदर आने वाले हैं। ये भी बात मैं पूरी की पूरी यहां पर क्लियर करने आपके सामने जा रहा हूं, इसलिए इस वीडियो को आप पूरा का पूरा देखना। चलिए बात करते हैं digvijay rathee की बिग बॉस सीजन 18 को लेकर। तो यहां पर दिग्विजय से सीधा-सीधा ये पूछा गया कि बिग बॉस को लेकर ये कहा जा रहा है कि आप बिग बॉस के इस नए सीजन में आने वाले हैं, इसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं। तो यहां पर दिग्विजय ने कहा कि मेकर्स के साथ मेरी बातचीत पूरी बिग बॉस को लेकर चल रही है, यहां तक पर मैं अभी पूरी की पूरी चीजें आपको नहीं बता सकता क्योंकि ये रूल्स के पूरे खिलाफ है, लेकिन बातचीत पूरी हो रही है और बहुत जल्द आप सबको पता भी चल जाएगा। यहां पर दिग्विजय से अगला सवाल यह भी पूछा गया कि आप बिग बॉस के घर के अंदर क्यों आने वाले हैं। जहां पर digvijay rathee ने एक बहुत बड़ी बात कही। दिग्विजय ने सीधा कहा कि बिग बॉस जैसे शो को मैं काफी पहले से करना चाहता हूं, इससे पहले मैं रोडीज भी कर चुका हूं, लेकिन रोडीज में इंटरनल वोटिंग होती थी, हम सबको एक दूसरे कंटेस्टेंट की काफी ज्यादा जरूरत रहती थी और इंटरनल वोटिंग के आधार पर हमको बाहर कर दिया जाता था। स्प्लिट्स विला में भी ऐसा ही है, आप कंटेस्टेंट्स के साथ खुलकर नहीं रह सकते, जो आपके दिल में है वो बात आप नहीं कह सकते स्प्लिट्स विला में, क्योंकि कंटेस्टेंट्स वोट करके आपको बाहर कर देते हैं। लेकिन बिग बॉस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बिग बॉस जो है पूरा का पूरा ऑडियंस बेस्ड शो है, ये सही बात उन्होंने कही है। आगे दिग्विजय ने कहा कि बिग बॉस के घर के अंदर जाकर मैं अपनी पर्सनैलिटी जो है वो पूरी की पूरी सबको दिखा सकता हूं, मेरे जो मन में है, मेरे जो दिल में है वो मेरे जबान पर सीधा-सीधा आ सकता है, क्योंकि वहां पर सारी की सारी जनता वोटिंग करने वाली है, कंटेस्टेंट्स के साथ कोई भी लेना देना नहीं है। और यहाँ रोडीज में जो मेरे दिल में था वो मेरे जबान पर कभी भी नहीं आया। ये बात दिग्विजय ने सीधा-सीधा कह डाली है। काफी लंबा इंटरव्यू उन्होंने बिग बॉस को लेकर ही काफी सारी बातें कही, जहां पर उन्होंने आगे कहा कि बिग बॉस के घर के अंदर अगर मैं जाता हूं तो मुझे कोई भी परवाह नहीं होगी कि कौन सा कंटेस्टेंट मेरे बारे में क्या सोचता है, क्योंकि मेरे सिर्फ और सिर्फ जनता का लेना देना होगा और मुझे पता है कि मेरी ऑडियंस मुझे काफी ज्यादा प्यार करती है। तो यहाँ पर दिग्विजय ने क्लियर बात कर दी है कि बिग बॉस उनका पूरी तरह से सपना रहा है और बिग बॉस के घर के अंदर वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं अंदर घर के अंदर जाने के लिए। उन्होंने ये भी कहा, अगला सवाल पूछा गया कि आप क्या अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बिग बॉस के घर के अंदर Entry लेने से मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, मैं कंटेस्टेंट के तौर पर घर के अंदर जाऊंगा और जैसी मेरी पर्सनैलिटी है वैसी ही मैं बिग बॉस के घर के अंदर दिखा सकता हूं, क्योंकि वहां पर जनता के वोट जो है वही मायने रखते हैं, बाकी कुछ भी मायने नहीं रखता। और यहाँ पर आपको बता दें कि खबरें भी आ रही हैं कि digvijay rathee जो है वो बिग बॉस के लिए पूरी तरह से फाइनल हो चुके हैं। ऐसी खबरें पूरी तरह से मीडिया में आ चुकी हैं। तो इससे पहले शोएब इब्राहिम का भी नाम आया, जिसको लेकर शोएब ने खुद सामने आकर कहा कि मैं बिग बॉस घर के अंदर नहीं आने वाला हूं, लेकिन जिसके बाद उनकी वाइफ दीपिका ने कहा कि बिग बॉस के घर के अंदर शोएब आने वाले हैं, तो वो भी पूरी तरह से फाइनल हो चुके हैं। इसके बाद अब दिग्विजय का भी काफी लंबा इंटरव्यू ये सामने आ चुका है, जहां पर उन्होंने बिग बॉस को लेकर कई सारी बातें कही हैं कि क्यों वो बिग बॉस के घर के अंदर आना चाहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा शो है जहां पर सारी की सारी ऑडियंस आपको जज करती है। ऑडियंस के वोट के आधार पर आप आगे टॉप फाइव टॉप टू में जाते हैं। ऑडियंस के वोट के आधार पर ही विनर चुना जाता है और ऑडियंस के वोट के आधार पर ही एलिमिनेशन होते हैं। जबकि इससे पहले मैंने रोडीज जब किया था उसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। ये बात पूरी तरह से दिग्विजय ने क्लियर कर दी है। तो ऐसा कुछ दिग्विजय का कहना है बिग बॉस सीजन 18 को लेकर, यानी हम सबको दिग्विजय bigg boss 18 में पूरी तरह से देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उनकी जो गर्लफ्रेंड है उन्नति तोमर, उनके साथ बिग बॉस के घर के अंदर Entry लेने से उन्हें बिल्कुल भी ऐतराज नहीं है। हालांकि अगर वो दिग्विजय के साथ Entry लेती हैं तो दिग्विजय ने कहा कि it would be a great support system for me. तो मतलब अगर वो बिग बॉस के घर के अंदर आ रहे हैं तो हो सकता है कि दिग्विजय और उन्नति दोनों हम सबको बिग बॉस के घर के अंदर देखने को मिले। ऐसे में आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं दिग्विजय को बिग बॉस के घर के अंदर देखने के लिए? यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि उन्होंने इंटरव्यू में और क्या-क्या कहा है, तो आप इसको लेकर कितने एक्साइटेड हैं आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें।